सत्य समचार ततश्ट समचार समाज बदलनी हम्रो अभियान नमस्कार योहो टाइम समचार मभीरेंद्रमन सुरगरव केपी ओली को कथन समंधी प्रसंग वाटा मिलना बांकी कुरा समय मिलायरा पारीत गर्नु परने बतावनु भया वाले पिरीत हरुले न्यायपाउने पिरीत केंद्रित कानुन बनावनु परने अंतराष्टी अस्तरमा स्विकार हुने सर्मच अदालत को फैसलाला ध्याम दियरा विधेयक पारीत गर्नु परने बतावन अध्याक्षय ओलिले शंगिय सरकार को कामकारवाईले संग्याता अफ्यारो माँ पड़ी रहे को बताआँनु भैकाया चीछीर बाहियें किसक्रिक्तभट करें अबाद बाहर जा था Council गिस टुमिदानों, . डलlike सक्र sowुडवी और ऐलेडर फास्थी सारी पाज़ पाज़ें किसमेर बंपडिक्तभफाल टामा किसीगर सकतेमारीZealland के दिट के अंदरे तूल मपरो पीडित लाइ पीडात पपन भाइना पिडित लाइ जोर-जोलम गरना भाइना पीदत बुषत हिए चदे छाना अवहले अभिलेपनी फेरी जोर-जोलम गरे रहा उने रहा डवाय देता खना मरा थाय न knew पंतराष्ट्रे समधायले स्विकारिया होने गरी, और आम्रोशाभूचा अगालत गुपाइशलाचा थेचलाई द्यान दिये रहा, मानवता विरुद्ध का जगन्य अप्रादरू माच्छुठ ना होने गरी, तंड इंता ना होने गरी, प्रिली, एमिशा कोईले नेपाल मुना हो तेस्टोंग हले रिषको समधायले को समाधान नेगएशलाँ माच्छुठ शंगिएता कारेनमदर न का संगियताता, शंगियता आता, आमिले ही वहिन बनारा, आमिले शंगियता लेया काूं, शंगियता लेया गाउ। जरस्याद सिन भग वहना, अना पसे खालका कुरा हूं, पने दिमानो होला है, क्यों बोल एट त्यारी बदा सहिन उ आनकिए। मैं भी संध्य जटी कर्मा नाद श्रय कंरो होगी सिस्वास कर्मा करें काम भरना पाइएन खाथ सब्सों साथ कि गुर्म पुड़ क कि बडाएव कि अखु है अगे अदिर्व होगी, भर HC आ पाईए होगी मैं अजी पुर्ना पाइएन भरने भुछ कि अधान प्रेश ले प्रेश ले चलाने कुरा प्रवरी बिविगरी आशा, पुलीस लाहे आपने नंगाले चलान दीने परिपाटने लें पुने पुने निकाहे, आज तो में अवले, पटनु बोला संचार मांदे मरुमा, स्वरकार को किर्याक गलाब ले अस्थाचे कुगरे रहा, आपनु कभजा मा रेटकरस होनु परने, नौदा नौदा नौदे, रेटकरस लेने मानने ता पायना ने बालगू, एदि आज मा पईलो पल्डरेटकरस माने ता बंदा बाई रेगा, तो किना मनी स्वरकार को किर्याक गलाब ले, इस्ता बेठी काम तो स्वरकार ले गरे गए छाप, जथा भावी दर्याचा, एकलावटी हूँ परने बंठांचा, यो देश आफने हो बंठांचा, पाट बंठांचा, त तिसरो राइंति दल्ले आई कहीले संह सरकार चलावने हो भन्ने पत्रकार हरुको प्रस्ण मा, अध्यक्चा उलीले ज़ानता स्वचेत्न भाई सहम सरकार चली रहने बतावनू भयो जन्मत पार्टी का अध्यक्चर सीके राओकले पार्टी को किंद्रे सचीवालों को बैठक मा छलफल का लागी राजिन्ति प्रस्ताप पेश गर्णुभाएकोच प्रस्तामा राजनिती संक्रक्षन मा बेथिती भूराजनिती परिवेश नेतित्यमा दूर दर्श्टीर प्रतिबधता को कमी और स्थीर 17 प्रश्टाशार संस्थालाई संस्थागत लाई मुलुको विकास का बाधक का रुपमा उलेग गर्णु भैको छा राजमाग निर्मार मा धिला स्थुस्ती गरेको भंदै मिर्चैया को अस्थाणिया आंदूलीत बने काचन मिर्चैया इस्थित काटारी चोकमा अस्थाणि हरू बिहानाई देखी सरक ब्रुद्ध पारेकाहुर सिरहा को कमला देखी सप्तरीको कंचनपूर्शम 87 किलोमीटर को चार लेन सरक चाइना रेलबे नंबर दुई इंजिनियरिंग गुरूप ले निर्मान गरी रहेको छा उसले निर्मान मा धिलाई गर्दा रा सरक मा पानी समेत चरकना आनाकानी गर्दा अस्थाणिये आजीत बनेगा छान यसागी उनिहरू पटक-पटक आंदोल लन गर्दे आएका चन तरा सुनबाई भाय को चैना मिर्चैयामा यथा सिर्ग कालो पत्रे गर्णू परने अस्थाणिये को माग छा सिर्ग को तातकालिन राजपूर गावीश का सचीव केशब घिमरेले भ्रष्टाचार इठार भाय क्या छान विशे सदालत ले उनलाई भ्रष्टाचार मुद्दामा दोसी ठार गर्दे तीन बर्ष कैदरा 27 लाख रुपया जरीबाना गर्ने फैसला सुनाए को न्याइधी स्टेक नारायन कुबर, न्याइधी सरू, तेज नारायन सिंग राई, मुरारी बावुस्रेष्ट को इजलास ले तातकालिन गावीश को रकम वहाले हिना मिना गरेको ठाहर गरेको अक्तियाद दुर्पयो गनुशंधान आयोगले घिम्रेलाई सिरहा को राजपूर गावीश मा आर्थिक बर्षा उन सत्तरी, सत्तरी रा सत्तरी एक सत्तरी को आंत्री काय तर्फा को आमदरी मा हिना मिना गरेको आरोप लगावदे दुहजार अठतर फागुन सताइस मा भ्रष्टाचार मुद्दा दर्ता गरेको थियो घिम्रेले समाजिक सुरक्षा बात्तामा दुहजार बहत्तर रात्तिहत्तर को दोस्रो किस्ता को रकम बैंक बाता जीकी बित्र नगरेको कुने स्त्रेस ता बिल भरपाई नराखी खरीद आदेश दाखिला आदेश समेत नराखी चेक काटे रा सिर्षक न खुले को इस्टेशनरी कार्याले संचालन खर्चा बिकास निर्मान समेत का सिर्षक खरुमा ही नामी नागरेको अक्तियार को ठाहरतियो संचार तथा सुचना प्रविधी मंत्री रेखा सर्माले सरकार ले सुचना प्रविधी को विकासरा प्रयोग लाए उच्छ प्रात्मिक्ता माराखे को बताऊनु भैको छा शोंबार नेपाल टेली कम को विशव बार्शी को जब समारो लाए शंबोधन गर्दे वहां ले यस्तो बताऊन भै को हो संचार मंत्री सर्माले सुचना प्रविधी को अधार भूत पुर्वाधार दूर संचार नहीं रहे को बताऊन भै वहाले सरकार ले डिज्टल नेपाल को अभधारना कार्वेन गर्न अप्टिकल फाइवर विश्तार गरी सुचना महामार्ग निर्मान गर्ने मुलुक का सबै छेत्रमा दूर संचार सेवा को पहुंच रहा गुनस्तर ब्रिधी गर्ने तरफ कंपनी का कारिक्रम हरू लक्षीत रहे को बताऊन भै वहां ले लाइसेंस खारीज भाय का कंपनी का संपती व्यवस्थापन गर्ने कानून संसोधन देखी यन्शेल को सेयर विक्री खरीद प्रकरनमा चानवीन गरी प्रतिवेदन लिने लगायत का काम सरकार ले गरी रहे को बताऊन भै संचार मंत्री सरमाले यस बर्षा मात्रै सरकारले नया फ्रेक्वेंसी नीती 2008 जारी गरे रहा निपाल को विकास माता अत्याव सक्यर राष्टलाई महत्तपुन योगदान दीने दूर संचार छेत्रलाई थब व्यवस्थीत गर्ने गरी कार्वेन माल लिया येको बताऊन भैयो विस्तार, SMS गेत्वे उचित दर्मा दिने गरी विस्तार, देशब्यापी रुप्पा मार्केटिंग क्रिया कलाप परु संचारान गर्ने एट्टुपी आये मा बड़त्तरी लगायत का कार्यारू एथा सिग्र सुरू गर्ना मही आगर गर्ना चाहांचु इक कार्का मुरू सुचारू गर्ना शक्दा रर एलाई एग्रेशिक धंग माटा गर्ना शक्दा नेपान टेलिकम को आये आर्जन मा जुन गिरावट आई रहेको छो बनेर आमले बने रहेका चाहू और कती पाये शुचना रप्राविदी मा आयेको विकास्ता कार्यन और पने उसतो बहएको छा अमले तेशको विकास्त ळाई ठिक डोंगने समयमा पकणनों नशक्दा पने उसतो बहएको छा तेश कार्णने येस तरफप विशेष त्यांदेना आगर्णा गर्द छु रसक अन्रोद गरना चाहांचु। अन्रोद गरना चाहांचु। मंत्रा लएले नितीर पर्षासिनेक दुमे खालका काम अगारी बड़े राखेकोच यो सार्वजिनेक भईने सकेकोच। अन्रोद गरना चाहांचु। अन्रोद गरना चाहांचु। मंत्री सर्माले अब जती सक्दो छीटो अन्लाइन प्रनाली मा जाना जरूरी रहे कोरा। तेसका लागी डिजटल प्रवाधार अनिबारे सर्थ रहे को बताऊनु। दूरसंचार छेत्र को विकास ले मात्रा डिजिटलाइजेशन मा युगदान दिने भईकुले दूरसंचार को विकास मा सरकार ले बढ़े प्राथमिक्ता दी रहे को बताऊनु। मंत्री सर्माले करमचारी हरु को पेशागा तहाखित को रक्षागरने दाइत्व। पहिलो दाइत्व भई को बताऊनु। संचार तथा सुषना प्रविधी मंत्री रेखा सर्माले सुरक्षन मुद्रन बिधियक बाटा प्रदेश का विशय बस्तु हरु हटायरा प्रदेश को अधिकार अस्थापीत गर्णु परने बताऊनु भईको छा। सुषना प्रविधी समिती को बैठक मा बोलदै संचार मंत्री सर्माले इस्तु बताऊनु भईको हो। ड्राइविंग लाइसेंस को विशय ब्रदेश सरकार लाइ दीने भणिये को ले प्रदेश लाइस छोटनु परने बताऊनु भईको हो। सुमितान मा तेस्तों के बहको डुपलिकाशन भईको छावने तेला है अटाव रशाकिन जस्तालाइच अरू पांकी राष्ट्रेशामाले थपे को भीशय बाइनक नोट उले थपे काईच तेस्मा फेरी एता मान्ने माईस बरतावला की कोसको सब्सर्मी देखे माईने तो सिक का अधि ठापने की बाहन भाननोबाचा तेला अजस्तों चिके बाला जस्तों रशान पर नोट बंदी आती तेतीक अधिए को अरुपलिकी अधिया अधिय अगर बाटा परे ना ते सारकाश एक्जुकेटिफ ले घुकर अधिया को बाने मान्ने प्रेमिशा पार्शान प्रदेश माने हस्तांत्रन गर्णे गरी एन निर्मान गर्णु पर ने धाना राकनु भया प्रदेश सरकार का अधिकार का विधेय खरु पारित गर्दय जाने हो भने संगियता को अचित्य समाप्तु ने बताऊनु भया प्रत्निधी सभा का सभामुग देवराज घिम्रेले राष्ट का साधा मुद्दामा राजनती दर्भरु एक जू ठूनु पर ने बताऊनु भया आज देखी सुरु भया को तेसरो हिवदे अधिवेशन को बैठक मा बोल्दै सभामुग घिम्रेले राष्ट का साधा मुद्दामा संभा मुद्दामा प्रत्निधी दर्भरु ले एक तालाई निरंतर ता दिन उपर ने बताऊनु भया एन निर्मान मा संख्यात्मक नतीजा आउन न सके पनी एक बर्ष को अब्धी मा प्रयाप्त मात्रा मा ग्रहकार भाय को वहां को भनाई चा सभामुग घिम्रेले बिगत काद्दुई अधिवेशन मा संसद नियमावली को निर्मान तथा समीतिले पुर्णता पाये संगई संसदिये गति बिधी हरु क्रिया सील हुदेगे बिधी को अधिवेशन मा मुलुक लाई संसद मा अबलंबन गरीने बिधी रा प्रकिलियारा भ्यासलाई परिश्क्रित रा जनमुखी बनाऊना सामोहिक पर्तिबादता आविश्यक रहे को वहां को भनाई चा माननिय सदशेजी अरू प्रतिनी सवाको तेसरो अधिवेशन शुरू भयको एस आवसर मा माननिय सदशेजी अरलाई हार दीक स्वागत गर्दचु समसद जत्ता को सारभोव सत्ता को प्रवय गरने एक महत्त पुन थलो हो समसद ये पनाली मा समसद को काम कानुनिर्मान संगई सरकार को गठन रा नियुदन गरने जन सरोकार का मुद्दा को सम्भोधन गरने सरकार लाई नियुदेश गरने हो बिगत का दूए अधिवेशन मा संख्यात्मक नतिजा प्राप्त हुना नसके पनी एक बर्षक को बीज मा पर्याप्त गिरिया कार्या भयकाशन चालू अधिवेशन मा मुलुक लाई आभस्यक कानुनिर्मान गर्नेरा संख्या गतिविदी अरू लाई थप प्रभाप काईरत डिवस्तित बनाउने प्राण गर्न जरुरी देखे कछु। राष्ट का साजा मुद्धा अरूमा समसद मा प्रति निरित्व गर्ने रांटिक दोलर को एकता लाई निरंतरता दिनाई पर्दसा बन्ने महिले दिर्ता ब्यक्त गर्ना चाहांचु। माम्य सदसियरू बिदी को सासन पारदर्शी तार जवाब देईता अधुनित लोक्तंत्र का आधरिस्तम महुन। समसद मा अबलमन गरिनी बिदी प्रक्रियारा अभ्यास अर लाई परिस्कृत उन्नत्र जनमुकी बनाऊना हमरो सामोईक प्रतिवदता जरूरी छा। समसद लाई प्रवाब कारी क्रियासील र जिवन त बनाऊना चालू अधिवेशन देखी के नया अभ्यास गर देचों। समसद लाई गतिविदी समय बद्ध संचालन का लागी कार्य ताली का लागुगरने र विगत मा बजेट माथी को चल्पल मा उठेकाटी पणी लाई समेत लाई ध्यान मा राखे र एसे अधिवेशन मा बजेट को सिदान तरा प्राथिक्ता माथी चल्पल करदा चों। समसद या क्रिया कलाव को समिक्ष्यार कमजोरी को सुदारले एस संस्ता प्रतिको विश्वास र भरोसा बिरिद्धी होदाई जान्चा किना बने लोग तंत्रमा जनता सबय वन्दा माथी उन्चन जनता को प्रतिक्रियार सुजाब लाई आत्मसाथ गर्दा यो संसद ये गति विधिलाई समय बद्ध संचालन का लागी कारिताली का लागू गर्ने र बिगत्मा बजेत माथी छल्फल क्रमा उठेका टिपनी लाई ध्यानमा राखेर एसे अधिवेशन बाटा बजेत सैध्यांत र प्रात्मिक्ता माथी छल्फल हुने जानकारी गराउन प्रत्निदी सभाले आर्थिक कारेविधी तथा बीतिय उत्तरदाइत तो अपहिलो संसोधन अध्यादेश 2008 संसद माँ पेश गरे को छा पार्चिक बजेक पेश गरने र चो प्रक्रियामा हुने चल्फल को अब्धे प्रयाप्त गरने उदेश सेले तो अध्यादेश प्रत्निदी सभा बैठक माँ पेश गर्णोपर एको प्रश्ठ पारनु भयो तेसे गरी बैठक मां कानुन नयाय तथा संसदीै मामिला मंत्र धनराज गुरूंगले व्यपत्ता पारिये का बेक्ति को चानवीन सत्य निरूपन तथा मेल मिला पायो को कारिविधी थप गरने अध्यादेशपनी पियस गर्नुभया प्रतनीदी सबाको और को बैठक यही माग 24 गते बुधवार बिहाना 11 बजे बसने गरी अस्थागीत ग आफू सरकार्मा आपची 38 मा सुधाराउन थाले को रहले सबै सुचक सकारात्मक रहे को दावी गन्य बर्तमान सरकारली गता आर्थिक बर्चा को माग 19 समा मा भाएको पुजीगत खर्चा जती पनी चालू आर्थिक बर्चको सोही अबधी मा गर्ना सके को शाईना हरेक बर्चा पुजीगत खर्चा गर्ना नसकने रा आर्थिक बर्चको अंतेमा हत्तार मा जथाभावी खर्च गर्ने प्रबिर्ती रोकना नसके को मात्र होई सेना प्रहडी आदिका लागी खर्च गर्छा, यस बार्टा बाकि रहे को रकम पूजी году हर्च को लागी बिन्योजन गर्छा तेस्ते विरेसी रिन पनी पूजी गर्च का लागी लींचा यद द्यपी सरकार ले ऐले बिरेशी रीन उठायरा करमचारी लाइ तौलब ख्वाई रहे को बताएंचा, कुने पनी मुलुक को साज़्वनिक बित्त त्यती बेला स्वस्त हुँचा, जती बेला उसले राजस्यको परिचालन पुजीगत खर्चकालागी खर्चा रहा, येस्तो खर्चले पुर्वाधा आफनो पूरा चमता पुजीगत खर्चा होस भन्ने मा लगावनु भर्चा, बास्तमा सरकार को खर्च गर्ने सहिली नए और तंत को बाधक बने कोछा भन्ने, सकेंचा तेसले पुजीगत बजेट रोकनू पनी येवटा नया प्रियोग हुँचा, पुजीगत बजेट रो होना सक्षा, ये ता आयोजना को काम अस्थानिये जन्ताले ने रेख देख गर्ना सक्षा, सरकारले पुजीगत बजेट न बनावने हो भने, बीदेसी रीन को चरको भार पनी कम हुँचा, रीन लियाओना बीदेस संग सहमतिवा सम्झाता संग सरकारले गर्नू पर्चा, तरह त्यो सहयोग रकम सिधे अस्थानिये सरकारलाय उपलब्दगरावने बेवस्था आउनू पर छा, अहिले बीदेसी रीन को सही परिचालन होना सकेको चाईना रा, येसको भार नेपाली को टावको मा बर्दो छा, रीन तिरनाक लागी कर बढ़ी उठाउनू परेको अ परमिशन खाई रहे को चा, येसलाय रोकना पनी पुजीगत बजेट हाटाई दिये हुन चा, सरकारले लक्षेर योजना अमसार खर्च गर्न ना सकने हो भने, तिस्तो कारिक्रम ना राखदार ने उत्ताम हुन चा, अब अन्प्राश्टे समाचार अफ्रीकी देश क्यामरून अउला विरुद्ध को खोप अभियान सुरुगरने पहिलो देश बने को चा, अरू के ही अफ्रीकी देश मापनी परिक्षन के ही प्रयोग सुरुभाय पनी अभियान के रूप माँ खोप लगाउने क्यामरून पहिलो देश बने को बीविसी ल जनाये कोछा यह सगे क्यामरुन सहित केन्या घानारा मालभी मां गरेको परिक्षन बार्टा खोप प्रभाब कारीर सुरक्षित पाईये पची विश्यो स्वाथ संगठन डबलुए चोले खोप लाई मानेता दिये कोछा क्यामरुन ले अरको बर्चमा समेत गरेरा छो महिना माथी का साड़े दुई लाग जना बाल बाल कालाई अउला बिरुद्ध को खोप लगाउने लक्षे राके कोछा तारा अफ्रीकी देश हरुका अभिबाबक बाल बाल कालाई खोप लगाउना सजीले तयार नहुने कारण अभियान चुनवती पूर्ण रहे कोछा क्यामरुन मा प्रतेक बर्षा साथी लाख मानिस मा अउलो पुष्टी हुन्छा रा ती मद्धे चार हज़ार जना को ज्यान जाने गरेको छा मृतक मद्धे धेरे जैसो पांच बर्षा मुनी का बाल बाल का रहे का चान बिश्व कै पुरानों मद्धे एक योटा रोग अउलो बिश्व मा बर्षेनी जंडए 21 करोर 90 लाख जना मा अनिसलाई साथ लाख चा बर्ष मा जंडए 6 लाख 20,000 जना को ज्यान लिने गरेको अउलो बाट प्राय पांच बर्षा मुनी का बाल बाल का बढ़ी प्रभावी जार भाय को अनभव हुने कामने ज्वरो आउने र अत्याधिक मात्रामा पसिना आउने अउलो का लक्षान हुन उप्चार हुना नसके को अवस्था मा स्वास प्रश्वास समंधी समस्यार सरीर का अंग नैक काम न गरने सकने अवस्था हुन चा इजिप्ट का राष्टपती अवदेल भता अल सीसीले पलेस्टैनी समस्या को समधान रा मध्यपूरव मा सुरक्चार इस्थीर्ता को आवाहन गरनु भाय को छा फ्रांस इरोप तथा बिदेस मामिला मंत्रे इस्टे फेन से जोन संगा को क्यामरों मा भाय को बैठक मा अल सीसीले यो टिपनी गरे काहुन समस्या समधान का लागी दुई राज्ये बीच समधान लाइ पुनर जीवन दीने समझाता हुना आविश्यक रहे को ताउन भाय उक्ता बैठक ले गाजा पट्टी मा युद्ध बिराम गरना रा गाजा का जनताले भोगदे आये को गंभीर मानविये विपती को अंते गरना मानविये सहायता राहत मा पहुँच प्रदान गरना केंदरीत भाय को बताईये को चा बाताले सांदर्भिक अंतराष्टे संकल्प को कारवेन समंध मा अंतराष्टे समुदायले जिमेवारी बहन गरनू पने आविश्यक्ता मा पनी जोड दिये को चा फ्रांसेली मंत्रीले इजीप्ट संगा थाई युद्ध बिराम र बंदी का आदान प्रदान का लागी समनबै गरना आफनो देश को प्रतिवात्ता जनाये को चा दुई देश ले द्वंदा को विश्तार रोखना महत्त पून रहे को बताई दुबई पक्षिले पहले स्टेनी लाए आपनो भूमी वाटा विश्थापन गरने कुनेई निती प्रस्टा रूपमा असुई कार गरने बताई टाइम समसा रहेली को लागी एतिने हरदे गरन होला टाइम्स टेलीविजन नमस्कार